कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 23 मई को सोमवार की अष्टमी है। सोमवार की अष्टमी का उतना ही महत्व होता है जो शिवरात्रि का महत्व होता है। यह दिन शिव और पार्वती के मिलन का दिन होता है, इसलिए इस दिन को बहुत ही पावन और शुभ माना जाता है। यदि आपकी कोई मनोकामना है, आपके घर में धन संपदा की कमी है या फिर किसी कार्य को आप पूर्ण करना चाहते हैं, किसी कार्य में आपको सफलता हासिल करनी है, तो इस दिन एक विशेष उपाय बताया गया है। बहुत ही सरल सा और छोटा सा उपाय है। आपको यह उपाय करना है। क्या उपाय करना है आपको? आपको एक लोटा जल लेना है। एक लोटा आप जल ले लें, उसमें सात आपको सफ़ेद फूल डालने हैं। आप कोई से भी सफ़ेद फूल ले सकते हैं जो भी आपके घर के आसपास या आपको आसानी से सफ़ेद फूल मिल जाए। और यदि आपको सात सफ़ेद फूल नहीं मिल पाते हैं तो जितने भी मिले और जितने ना मिले उनकी जगह पर आप चावल के दाने डाल सकते हैं उतने ही। जैसे आपको दो सफ़ेद फूल मिलते हैं तो आप पांच चावल के दाने डाल लें, या फिर पांच सफ़ेद फूल मिलते हैं तो दो चावल के दाने उस पानी में डाल लें। साथ में आपको थोड़ा सा उसमें कच्चा दूध डालना है उस जल में, कलश में, लोटे में। और इस लोटे को आपको सुबह प्रातः काल में, पर इस उपाय के बारे में आपको किसी को घर पर बताना नहीं है कि मैं इस मनोकामना को लेकर यह उपाय करने जा रहा हूँ। घर घर पर किसी से इसके बारे में बात नहीं करनी है। अब इस कलश को आपको लोटे को लेकर शिव मंदिर जाना है। शिव मंदिर में जाकर आपको अपने साथ एक दिया भी लेकर जाना है, घी के घी का दिया लेकर जाना है आपको। सबसे पहले आप दिया जलाएं, भोलेनाथ की आरती करें, फिर आप जल अर्पित करें और हो सके तो आप इस दिन बेलपत्र शिव जी को अवश्य ही चढ़ाएं।